मैं बताब आपने जो भाई हैं उनको अंदर नहाने की आदत नहीं है जबी भी कोई ऐसी जगापर जाते हैं जहां पर नसारे अच्छे हैं या क्या अपना यह रूम है रूम के पीछे थोड़ा बगी चाहे खलियान है वहाँ पर जाकर यह नहाए और जो काम कर रहे थे में सुना होगा तो कभी आपने इनके पयार और दरियादिली के किस्से सुने होंगे लेकिन आज हम आपको सल्मान खान का एक ऐसा किसा बताएंगे जिसे सुनकर आपको भी हसी आजाएगी दोस्तों ये विडियो सल्मान खान के शो दसका दम की है जाहां इस शो के ग्रैन्ट फिनाले में शारुक खान और रानी मुखर जी आये थे शो में शाहरुक, सल्वान और रानी मुखर जी ने खूब मस्ती की और लोगों को खूब हसाया साथ ही इस मस्ती में चार चांद लगाने का काम कमीडियन सुनील ग्रोवर ने किया सुनील ग्रोवर ने कभी नकली बच्चन बनकर तो कभी रिनकु भावी बनकर सभी को खूब एंटर्टेन किया शमा प्रार्तियों मैं आप लोगों से मुझको राना जी माफ करना गल्ती मारे से लोगों गप चुप गप चुप गप चुप शो में सल्मान खान, शाहरुक और रानी से नहाने से रिलेटड एक सवाल करते हैं उसी दोरान शाहरुक खान सल्मान का एक किसा बताते हैं कि किस तरह सल्मान खान खुले में नहाते पकड़े गए थे दरसल दोस्तों ये बात तब की है जब सल्मान खान जोडपुर की जेल में थे सल्मान को उस जगह नहाना पसंद नहीं था जहां सब लोग नहाते थे इसलिए सल्मान खान बाहर आकर खुले में नहाने लग गए सल्मान को लगा कि यहां तो एक दिवार है इसलिए इन्हें यहां कोई नहीं देख रहा लेकिन बाद में किसी ने आकर भाई को बताया कि दिवार की वज़े से तो आपको कोई नहीं देख रहा लेकिन ये जो CCTV कैमरा लगा हुआ है इसके जरीए आपको सब देख रहे हैं तो दोस्तों जाने अनजाने में सल्मान खान को भी इस तरह की शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है अगर आप भी ये पूरा एपिसोड देखना चाहते हैं तो विडियो के डिस्क्रिप्शन में इस एपिसोड के दोनों पार्च के लिंक दिये हैं आप वहां से देख सकते हैं